तो पिछले पार्ट में हमने देखा कि कैसे टेंका राइरेन को असानी से मार देती है और फिर वो चारों ही उन सभी को अलविदा कहकर वहां से चली जाती है जिसके बाद यूकी के इनाम के लिए क्योक और हिमारी दोनों एक साथ मिलकर उसे नहलाती है इसके बाद ने उन लो को शिकोकु और जोरू का स्केच बना कर दिखाती है और फिर रात में जब यूकी सो रहा होता है तो तेंका उसके पास आकर उसे सोते हुए देखती है इसके बार अगले दिन हम उन तीनों को कार में सैवर स्कौर्ड के डॉम की और जाते हुए देखते है और यूकी उसे द परवाजा खोल कर कहती है आने के लिए शुक्रिया और अब अंदर आ जाओ फिर वो जाते हुए क्योका से पूलती है यहाँ ने में कोई परिशानी तो नहीं हुई ना तो क्योका कहती है रास्ते में आते हुए बस कुछ शुकी इसको खतम किया लिकिन ये तो माटों में आम हाथ है इसके बार रुक करों दोनों से कहते है टेंका और मुझे एक मीटिंग करनी है और इस बीच हिमारी मैं चाहती हूँ कि तुम सिस्कॉर्ड के मेंबर से जान पहचान बढ़ाओ फिर टेंका कहती है हमारी कुछ मेंबर समिशन पर गए है तो वो हमें जोइन नहीं करें है फिर टेंका कहती है मुझे माफ करना हमारी केर टेकर इस वक्ट डॉम में नहीं है वो शाम तक आ जाएगी तो ये बस तब तक के लिए ही है तो यूकी कहता है कोई दिक्कत नहीं डीमन डिफेंस फोर्स का हिसा उन्हें कि नाते हमें एक दूसरी की मदद करनी चाहिए और के बाद वो कहता है अगला काम लॉंडरी का है लेकिन वहाँ पर बस उन सबी के अंडर्वेर्स और ब्रास ही होती है जिसे देकर यूकी मन में कहता है सांस लो और बो शांत रहो तुम सेवर्ट स्कौर्ड की लॉंडरी हमेशा करते हो लेकिन इतनी अलग-अलग तरीकी के अ पर इतना से लाल हो जाता है और कहता है रहने दो मुझे अभी इसकी आदत नहीं हुई है इदर शूशू फोन चलाते हुए कहते है यूकी अभी क्या कर रहा होगा काश मैं भी उसके साथ जा पाती जिसके बाद वो उसके साथ की हुई किसको याद करती है और फिर आगे कहत है कि मैं उसकी पसंद बनूँगी और मुझे समय को खुद को बहतर करने में लगाना चाहिए फिर वो अपने कमरे की ओर दे कर कहती है लगता है मुझे ये सफाई करने से ही शुरू करना चाहिए इदर यूकी के हाथ में याचियों के यूनिफॉर्म होती है और वो कहता है हिमारी की बड़ी बहन का कमरा है जिसके बार वो उसके बारे में यार करता है और फिर कहता है पता नहीं वो मुझे दे कर क्या बोलेगी फिर वो ढोर को नौक करता है लेकिन कोई जवाब नहीं आता फिर यूकी दो बार और बलाता है लेकिन फिर भी कोई जवाब नहीं आत फिर वो आगे कहता है वो यहाँ नहीं है, तो लगता है मुझे इसे उसके कमरे में ही रख देना चाहिए, फिर वो दर्वाजा खोल कर कहता है अंदर आने के लिए बाफ, पर तो ही वह वही पर रुक जाता है, और वो देता है कि याचियों के पूरे कमरे में बस हिमारी की ही पिच्चस लगी होती है ये सब देखकर शौक हुआ यूकी उसकी यूनिफाउओ को वहाँ पर रखकर दरवाजा बंढ करता है और फिर वहाँ से भाग कर जाते हुए कहता है हे भगवान वो क्या था वो क्या था वो क्या था जिसके बाद वो भाग का लिविन रूम में आता है और तभी उसे अपने सामने सहारा सोभे पर सोई हुई मिलती है और यूकर उसे देखका शौक हुआ कहता है मिस सहारा वाकासा वो लिविन रूम में क्यों सो रही है और तो और सिर्फ अंडर वियर में ही क्यों लेकिन मैं उन्हें ठर्ण लगने नहीं दे सकता तो मैं बस पर तभी सहारा उसे पकड़ लेती है और फिर यूकी मन में कहता है क्या वो मुझे अपना पिलो समझ रही है जिसके बाद सहारा उसे हग करती है और यूकी मन में कहता है किसी के देखने से पहले मुझे निकलना होगा लेकिन सहारा उसे अपनी टैंगो से पकड़ कर कहती है तुम कही नहीं जा सकते फिर यूकी मन में कहता है ओ हाँ ये वही लड़की है जो एक्षिबिशन मैच में प्रो रेसलर की तरह लड़ी थी पर फिर भी मुझे निकलना होगा तब ही सहारा कहती है बच्चे से रहो फिर यूकी आगे कहता है और मैं निकलना चाहता था लेकिन मैं निकल नहीं पाया और फिर मैंने सोचना ही छोड़ दिया इसके कुछ वक्त के बाद सहारा उटकर कहती है मुझे माफ करना मैं भूल गई थी कि सेवर स्कॉर्ड आ जाने वाली है तबी वो दोनों सामने देखकर चौक जाते हैं क्योंकि वहाँ पर हिमारी खड़ी होती है और यू कि आकर पूसता है क्या हुआ हिमारी तो हिमारी कहती है मैं उसकी ट्रेनिंग खतम होने का इंत कर रही है फिर सहारा पूसती है ही हिमारी क्या तुम याचियों को आदर्श मानती हो तो हिमारी कहती है उसकी परसनलिटी बेकार है लेकिन वह पढ़ाई और स्पोर्ट्स में अच्छा करती थी इसलिए मैं हमेशा उससे कुछ ना कुछ सीखना चाहती थी फिर सहारा कहती है personally मुझे ये थियोरी पसंद है कि किसी की पीच की इबिल्टी उसके ग्यान और बरताव पर निर्भर करती है तो तुम्हारे केस में हिमारी याचियों से सीखने की तुम्हारी इच्छा तुम्हारी इबिल्टी बन गई याचियों की टाइम कंड्रोल है मानो लेकि ये अच्छा होगा अगर तुम उससे जरा सी और बाते किया करो सही कहाना यूकी तो यूकी कहता है हाँ तुम्हारी बहन बड़ी कूल है और ये लो तो हिमारी कहती है हाँ मुझे भी जरा सा लगता है फिर वो याचियों के पास उस कपड़े को लेकर जाती है और मुस्कुराती है जिससे देखर याचियों भी मुस्कुराती है पर तभी वो चानक से उसे छीन लेती है जिससे देखर हिमारी कहती है तो मुझे कम से कम शुक्रिया तो भोल सकती हो ना तो याचियों कहती है ओ माफ करना तुम्हें सुन नहीं सकती इदर सहारा कहती है ये देख कर रहत मिली वो अब एक दूसरे के साथ अच्छे से रहने लगी है अरे हाँ मुझे लगता है उसे याचियों का कमरा दिखाना सबसे असरदार सॉल्यूशन होगा तो यूकि अजीव से चेहरे के साथ कहता है शायद हमें उसे राज ही रखना चाहिए इदर टैंका पूस्ती है क्या हुमिनाइड शुकी की तलाश करना तो क्योका कहती है हाँ इस लेटिस्ट हमले के बाद हमने हुमिनाइड की कोई भी हरकत नहीं देखी है तो यहाँ इंतजार करनी की बजाए मैं सोच रहे हूँ कि हमें पहले हमला करना चाहिए तो टैंका कहती है हाँ अच्छा पॉइंट है फिर क्योका कहती है कुछ दिन पहले उस क्रेटर में जहां बहुत सारे शुकी आ गए थे तब हमने वहाँ पर पहले हुमिनोइट को देखा था मुझे लगता है हमें हमारी जाच वहाँ से शुरू करनी चाहिए तो टैंका कहती है ठीक है मुझे इससे कोई दिक्कत नहीं और मैं भी जानने के लिए बेताब हूँ कि और कितने हुमिनोइट है हमने अभी तक टोटल 4 तो कंफर्म किये ही है फिर क्योका कहती है लेकि तुमने पहले ही चार में से एक को तो खतम कर दिया है न तो टैंका कहती है मैं शॉर नहीं हूँ और सच कहुं तो मुझे ऐसा महसूस नहीं हुआ कि वो सच में मर गया इदर माटों में ही दूर कहीं एक जगा पर हम राइरेन को आते हुए देखते हैं और उसे देखकर शिकोकू कहती है देखकर खुशी हुई कि तुम पूरी तरह से रिकवर हो गए हो राइरेन और तुम इस बार सच में बाल बाल बचे इसके बाद हमें पता चलता है कि जब र लाइकोल के अंदर जाने ही वाला होता है उसी वह शिकोकू वहां पर आकर उसे पकड़ कर वहां से ले जाती है फिर वो राइरेन से कहती है अच्छा हुआ मैं तुम्हारे साथ थी तो राइरेन कहता है मैं उसके बार भी लड़ सकता था फिर शिकोकू कहती है तुम्हारी कमांडर उनके साथ नहीं थी और इस हमले का असली मक्सर एक कमांडर की तागट को एक्सपिरियंस करने का था लेकिन उन्होंने मेरी उमीर से बहुत जादा ही कर दिया इसलिए हमारे अभी के रिसोसेस का इस्तिमाल करकर दीमन डिफेंस फोर्स पर हमला करने का प्लैन बेकार है तब ही राइरेन कहता है एक सेगेंट रुको कुछ कीड़ों के जुंड के लिए वह मजबूत होंगे लेकिन हम फिर भी उन्हें हरा सकते हैं तुम्हें कहा लगता है हमें से कौन सा ही है जो कि वह आप से हिलते हैं हाला कि मुझे आठ लोगों शब्स से नफरत है हम इंसान नहीं है हमें इんसानों के त्रीट मत करो तो शरुड कहता है माफ करना मीरी गलती है फिर जो रूप बढ occup उस से हो रहे हैं तुम कह सकती हो कि वो मेरी सोल से जाना पेचीदा है поряд है और वो से हीरां करने नहीं चूकते इसल मुझे लगता है और कुछ आ farmer वी है तो टेंका किएति यह बस एक चीज और जालसी परसनल है तो क्योका पूसती है और वू क्या है? फिर टेंका पूसती है क्या मैं तुम्हारी गुलाम को ले सकती हूँ जिससे सुनकर क्योका को भी शौकसा लगता है और इसे के साथ ये एपिसोड भी अट हो जाता है तो गाइस, मैं होप करता हूँ कि आप कश एक्स्प्रेशन अच्छी लगी होगी अगर आप कश्प्रेशन अच्छी लगी है तो इस वीडियो को एक लाइक करतें और नीचे एक कमेंट भी ज़रूर करतें इसका नेक्स्ट एपिसोड अगले थर्जदे को रात को रिलीज होगा तो उसके एक्स्प्रेनेश्य वीडियो फ्राइडे या सैटर्डे तक आजाएगी और अगर आप उसे मिस नहीं करना चाहते तो इस चैनल को जुरूर सब्सक्राइब कर लीजिए तो मिलते हैं एक और नेक्स्प्रेनेश्य वीडियो के साथ तब तक के लिए ठाटा बाई बाई